हलो बच्चों आज का हमारा प्रस्ण है ग्लोकोज से ग्लोकोनिक अमल कैसे प्राप्त करोगे इंपॉर्टेंट कोश्चन है क्योंकि इसमें दो कोश्चन अल्रीडी बनते हैं पहला कि आप ग्लोकोज से ग्लोकोनिक कैसे प्राप्त कर सकते हैं तो यह आपका ग्लोकोज के अपचायगोंड के कंटेनिंग आएगा और इसमें होता क्या है कि आपको ग्लोकोज की रेक्षन करानी होती है फैलिंग विलियन से ठीक है यानि कि ग्लोकोज का आपको अपचैन करना है फैलिंग विलियन के साथ में ठी तो बच्चो अब reaction देखते हैं सबसे पहले हम लोग लिखते हैं glucose का सूत्र तो glucose का सूत्र आप इस तरीके से लिख सकते हैं CHO single band CHOH का hole 4 और फिर यहां से single band CH2OH ठीक है तो बच्चो यह हो जाएगा आपका glucose का सूत्र यहां पर नाम लिख देंगे glucose ठीक है अब इसके बाद में इसमें reaction आपको करानी है failing solution से तो यहां पर लिखेंगे plus 2COO ठीक है अब इसके बाद में आप गरम करेंगे तो यहां पर आपका जो product बनेगा वो होगा आपका glucose कमल ठीक है तो glucose कमल का सूत्र हो जाएगा सी डबल ओ एच सिंगल बांड सी एच ओ एच और इसका होल फोर करेंगे आप फिर नीचे सिंगल बांड सी एस्टू ओ एच ठीक है तो यह आपका हो जाएगा ग्लूकोनिक अमल का फार्मूला ग्लूकोनिक एसिड और यहां पर इसमें साथ साथ में आपका क्यूप्रस अक्साइड होगा सी यू टू ओ तो यह हो गया क्यूप्रस अक्साइड तो क्यूप्रस अक्साइड का लाल अच्छे मिलेगा तो यह भी आपको याद रखना है कि यह जो क्यूप्रस अक्साइड है यह लाल अच्छे में प्राप्त होगा तो इस तरीके से यहां पर दो कोश्चन बन पहला glucose से ग्लोकोनिक अमल कैसे प्राप्ट कर सकते हैं दूसरा अगर हम फैलिंग विलियन के माध्यम से ग्लोकोज का अपचेंड करें तो चेंज किसमें होगा तो वो चेंज हो जाएगा कि उप्रस आकसाइड के लाल अच्छेप में तो दो तरीके से यह प्रसन पूछा जा सकता है इसका रिविजन कर लेना आपके लिए बेनिफेशियल सिद्ध हो सकता है तो जो लोग चैनल पर पहली वारा हैं वो लोग चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें थैंक्यू एवरिवन